कारिकर्म की शुरुवाद हम कर रहे हैं संस्कृतिक प्रस्तुति से राश्ट्रिय पंचायती राजदिवस 2023 के शुभव सरे वं मानने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के शुभव आब गमन पर संस्कृति विभाग मंद प्रदेश शासन आपके समक्ष एक संदेश नाटी का प्रस्तुत करने जा रहा है नदिया जंगल ज्छरने परबत रखना इन्हें संभाल कर धर्टी मा की अपने किसान पुत्रों से प्राकृतिक खेती के लिए एक मंतामाई गुहार आईए देखते हैं और समझते हैं लगुनाटी का जिसका नाम है धर्वती कहे पुकार की कर दो कर दो मैं हजारों साल से बिना रुके बिना थके आप सभी का बच्चों की तरह पालन पोशन कर रही हूं मैं तब ही थी जब आप लोग नहीं थे और मैं तब कि रसाय मेरी मिट्टी के उपचाव पन को खट पकर रहे हैं और और उसमें पाई जाने बना नमक मेरे शरीर पर मिर्च की तरह जल रहा है तेरी फसलों की पैदावार कम हो रही है मैं धीरे धीरे और ठक रही हूं लेकिन लेकिन अब मुझे याद आता है कि पहले मैं बहुत सुंदर थी बहुत प्रसंद थी हमेशा हस्ती थी मुझे अब भी याद है मैं तुम्हारे मा सुंदर क्यों न होती मुझे तो सुंदर होना ही था क्योंकि बीते जमाने में आप मेरे बच्चे ही तो अपनी मा के रखवाले थे आप लोग प्राकृते खेती करते थे और फिर हमारी सभेदा में तो प्रार्थनावे धर्थी कल्यान की है ओम द्याव शान्ति ही अंतरिक्षः शान्ति ही फ्रित्विय शान्ति ही ओशधया है शान्ति ही वनस्पतय है शान्ति ही ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही कि नदिया जंगल जरने परबत रखना इन्हें समार के इनको रॉंदा तुम ना बचोगे धर्ती कहें पुकार के हजारों साल से मनुष्य धर्ती के गोद में रहता आया है लेकिन आज मैं आपसे पूछती हूँ कि आपने इसके बदले धर्ती मा को क्या दिया ये जहरीले रसायन और प्राकृतिक खाद जो मिट्टी को बंजर कर रहे है उर्वरक्ता को बर्बाद कर रहे है आप अच्छी पैदावार के लालच में जो रासायने खाद अपने खेतों में डाल रहे हैं वो अभी तो लाब देगी लेकिन लंबे समय में उसी रासायने है और तो और फसलों में पानी की खबर भी बढ़ गई है जिससे खेती की लागत बढ़ रही है और पानी का सर्थ समीन के काफी नीचे जा रहा है बच्चों मैं तुम्हारी माँ हूँ मैंने तुम्हें सुक से जीदे के लिए पर्याप संसादन दिये हैं पर तुम्हारे लालच के पूर्ती के लिए नहीं दिये ऐसा लगता है कि थोड़ी सी अधिक पैदावार और अपने लालच के लिए आप सब अपनी अगली पीड़ी अपने बच्चे के भविष्य के बारे में सोचना भूल गए हैं सोचो चा तुम अपने बच्चों को ऐसे खेत देना चाहते हो जो बंजर हो अरे तुम तो विंध की बेटी हो मध्य प्रदेश की बेटी हो भारत की बेटी हो आओ तुम ही मेरे बच्चों को कुछ बताओ धर्ति मां, हम ता अपने बिंत के सबे जनन का केवल इतने कहे चाही थे कि प्राकृतिक खेती या समय के माग बन चुकी है प्राकृतिक खेती या उद्धेश के साथ हो थै कि जो उने जमीन अउ हम्रे मिट्टी के उर्वररकता बनी रहा हम सबका प्रक्रिती के साथ मिर्चु चैसर प्योहार करें चाहिए हम अपना से आमेवाली पीधी के तरों से या विशे का ध्यान दाई के सुने और देखे के विंती करी थी अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे नेचुरल फार भी न हुई तो हात भरे रह जाओगे मा का शोशड कौन है करता कौन है मिट्टी सहर सभरता जब से जैवित खाद को जोड़ा भुशाली से नाता तोड़ा अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे लेकिन धर्ती मा आपको सुरक्षित और प्रसन रखने का उपाय क्या है एक ही उपाय है धर्ती एक परिवार एक भविष्य एक इस मूल मंत्र को आत्मसाथ कर लो प्राकृतिक संसाधन को बचाओ प्राकृतिक खेती को अपनाओ और परंपरागत देसे पद्धती से जैसे गो आधारित उत्पाद जीवा मृत बीजा मृत पंचगव्य गो मूत्र छाच का उप्योग करो ताकि मिट्टी की उत्पादक्ता बनी रहे याद रखना मैं माटी हूँ मा होना मेरे नाम में बसा है पोशन करने के लिए ही मैंने जन्म लिया है करोणों सालों तक धर्ती पर सांसों की डोर आगे बढ़ाई पेट भरा जब सबका तभी मैंने संतुष्ठी पाई वो मा हूँ मैं सबकी जिसने जन्म न देकर भी जीव संभव बनाया अर्नदाता मेरे पुत्र किसान तुमने ही तो इसमें मेरा साथ निभाया दिन राज सीच पसीने से मुझको हर मू तक रोटी पहुचाई जब तुमने माथे मुझे लगाया मैं हर्याली बनकर मुस्काई मिट्टी बंजर होने से या धर्ती के नुकसान से किसी एक देश एक द्वीब एक समाज या एक धर्म का नुकसान नहीं है बलकि सभी का है क्योंकि सभी आपस में बंधे हैं धर्ती के शिंखला टूटी माला टूटी सब बिखर जाएंगे सब खत्म हो जाएंगे धर्तीक परिवार के जैसी सबका भविश्य है के वले धर्तीक परिवार के जैसी सबका भविश्य है के वले बचे की धर्ती सभी बचेंगे जीवन पत्थ की माला एक अर जीवन पथ की माला एए हीरा मालिक पन्ना मोती माना सब के रूप अने हीरा मालिक पन्ना मोती माना सब के रूप अने अर बचे के धरती सभे बचेंगे जीवन पथ की माला एए जीवन पत्थ की मालाए, अर्य जीवन पत्थ की मालाए